तो आज हम बनाने वाले हैं अपना खुद का sdk यानी कि software development kit. देखिए, अगर आप आईटी इंडस्ट्री के अंदर काम करते हो तो कभी ना कभी आपने sdk का यूज़ ज़रूर से किया होगा, या फिर अगर आप अपनी प्रोग्रामिंग जर्नी अभी स्टार्ट कर रहे हो तो ये जो sdk है उससे आपका मिलन ज़रूर से होने वाला है। देखिए, ये जो sdk है वो बहुत ही फेमस टर्म है सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री के अंदर, और इसका एक नेचर है कि ये लैंग्वेज इंडिपेंडेंट है। इसकी वजह से आप चाहो तो इसे किसी भी लैंग्वेज के लिए बना सकते हो। देखिए, आज के इस वीडियो के अंदर हम यहाँ पे एक जेसन प्लेस होल्डर नाम की वेबसाइट है उसका sdk क्रिएट करने वाले हैं यूजिंग TypeScript, और यहाँ पे मैं आपको पूरा sdk स्क्रैच से क्रिएट करके दिखाने वाला हूँ और उसे हम पब्लिश भी करेंगे N P M J S dot com की वेबसाइट पे, जिससे आप अपने किसी और प्रोजेक्ट के अंदर भी इसे यूज कर सकोगे यूजिंग N P M command. अभी मैं आपको सिंपल वे में समझाता हूँ कि ये sdk क्या होती है। देखिए, यहाँ पे मैं चलता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर, और यहाँ पे अगर आप मेरे चैनल पे आएंगे तो मैंने रिसेंटली एक वीडियो क्रिएट किया था जो कि था एआई टीचर, और इसके अंदर मैंने गूगल जेमिनी एआई का sdk यूज किया था। तो अगर आपको पता हो कि गूगल जेमिनी ने एक api लॉन्च की थी, तो ये जो api है उनका उन्होंने एक sdk क्रिएट किया हुआ है। अगर मैं आपको यहाँ पे N P M J S पे जाके ये जो sdk है जो कि गूगल के द्वारा बनाई गई है, जो कि है जनरेटिव एआई, तो इसकी हेल्प से आप यहाँ पे जेमिनी एआई का यूज करके अपने प्रोजेक्ट्स क्रिएट कर सकते हो। लेकिन अगर ये sdk ना होती, मुझे जेमिनी एआई की जो api है उसे कॉल करना पड़ता और मुझे उसके जो सारे रिस्पॉन्स है वो मुझे यहाँ पे मैन्युअली राइट करके पूरा अपना जो कोड है उसे स्ट्रक्चर करना होता। लेकिन अभी जनरेटिव एआई की इस sdk की हेल्प से मुझे यहाँ पे जो इसका रिस्पॉन्स आने वाला है या फिर इसकी जो एपीआईज है उसके अंदर जो भी मुझे बॉडी पैरामीटर्स पास करने होते हैं वो मुझे पहले से ही पता चल जाएगा, बिकॉज ये जो sdk है उसको बनाया इसी पर्पस के लिए है कि आपका जो डेवलपमेंट लाइफ साइकिल है वो थोड़ा इजी हो जाए जब आप गूगल की जेमिनी एआई का यूज करें। तो कुछ इसी तरह की sdk हम आज यहाँ पे बनाने वाले हैं, और इस sdk के अंदर हम यहाँ पे ये जो जेसन प्लेस होल्डर नाम की वेबसाइट है उसका यहाँ पे api का sdk क्रिएट करेंगे। तो चलिए अभी हम चलते हैं यहाँ पे वीएस कोड के अंदर, और मैं अभी आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप स्क्रैच से इसे बना सकते हैं एंड लास्ट में हम इसे npm पे पब्लिश करेंगे। तो अभी मैं चलता हूँ वीएस कोड के अंदर और मैंने यहाँ पे एक फोल्डर ओपन कर लिया है जिसके अंदर मैंने यहाँ पे इसका नाम दिया है जेसन प्लेस होल्डर sdk। अभी यहाँ पे हम टर्मिनल को ओपन करते हैं और यहाँ पे अभी हम एक कमांड टाइप करेंगे जो कि है npm init hyphen y, और इतना करने के बाद आपका यहाँ पे एक npm का प्रोजेक्ट इनिशियलाइज हो जाएगा और इसके अंदर अभी हमें कुछ चेंजेस करने होंगे और कुछ डिपेंडेंसीज को इंस्टॉल करना होगा। देखिए, npm कमांड रन करने से पहले मेक श्योर कि आपके सिस्टम के अंदर node js इंस्टॉल्ड है तो ही ये कमांड आपका काम करेगा, वरना ये चीज काम नहीं करने वाली। अभी यहाँ पे हमें कुछ पैकेजेस को इंस्टॉल करना है, तो यहाँ पे मैं एक कमांड टाइप करता हूँ npm i, और यहाँ पे मुझे एक TypeScript चाहिए होगा। देन यहाँ पे मुझे, मैं यहाँ पे Typescript को यूज करने वाला हूँ, इसके लिए मुझे नोड के टाइप्स भी चाहिए। देन यहाँ पे मुझे एक ts node करके पैकेज भी चाहिए।
और उसके बाद मेरा डेवलपमेंट वेब सर्वर जो कि है नोडमॉन उसे भी इंस्टॉल करना है और एक और पैकेज है जो कि प्रीटियर उसे भी मैं इंस्टॉल करूंगा। और ये जो सारे मेरे पैकेजेस है वो as a dev dependency install होने वाले हैं। अभी ये जो सारे डेव डिपेंडेंसीज थी वो यहाँ पे इंस्टॉल हो चुकी है और अभी हमें यहाँ पे एक पैकेज को इंस्टॉल करना है जो कि है एक्सियोस, तो इसे भी अभी हम यहाँ पे इंस्टॉल कर देते हैं। अभी इसे मैं यहाँ से क्लियर करता हूँ और अभी हमें TypeScript को इनिशियलाइज करना होगा। तो यहाँ पे मैं कमांड लिखूंगा npx और यहाँ पे लिखेंगे tsc and hyphen hyphen init. तो इतना करने के बाद आपका यहाँ पे एक basically T S config dot JSON करके फाइल क्रिएट हो जाएगा और इसके अंदर अभी हमें कुछ चेंजेस करने होंगे। लेकिन इससे पहले मैं यहाँ पे गिट रिपोजिटरी को इनिशियलाइज करने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ गिट इनिट एंड इसके बाद यहाँ पे मुझे एक फाइल क्रिएट करनी होगी जो कि होगी डॉट गिट इग्नोर और इसके अंदर जो नोड अंडरस्कोर मॉड्यूल्स है उसे यहाँ पे इग्नोर करने वाला है। नाउ अभी हम चलते हैं T S config dot JSON के अंदर और यहाँ पे अभी हमें कुछ चेंजेस करने होंगे। इसके अंदर अभी हमें क्या करना है, आप यहाँ पे अगर नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको एक प्रॉपर्टी मिलेगी जो कि है रूट डिर, तो इसे आपको इनेबल करना है और यहाँ पे आप लिखेंगे एस आर सी। तो हमारा जो TypeScript का जो रूट डायरेक्टरी होगा वो होगा एस आर सी फोल्डर। और इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे जाना है और आपको यहाँ पे देखना है आउटडर। तो अगर आप यहाँ पे सर्च करेंगे तो भी वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ आउटडर और इसके अंदर आप लिखेंगे डिस्ट। तो बेसिकली जब हम TypeScript का प्रोजेक्ट कंपाइल करेंगे तो हमारा जो कंपाइल्ड JavaScript वर्जन होगा वो सारा इस फोल्डर के अंदर आने वाला है। एंड then इसके बाद इतना सेटिंग हो जाने के बाद आपको यहाँ पे एक स्पेशल चीज है जिसको इनेबल करना है और वो है डिक्लेरेशन। तो यहाँ पे अगर आप सर्च करेंगे डिक्लेरेशन तो आपको यहाँ पे ट्रू मिलेगा और इसे आपको इनेबल करना है। और ये डिक्लेरेशन इसलिए है because हम यहाँ पे एक TypeScript का sdk क्रिएट कर रहे हैं और जब हम इसे npm पे पब्लिश करेंगे तो npm को पता होना चाहिए कि एक्चुअली इसके अंदर कौन-कौन सी जो टाइप से वो डिफाइन की हुई है। तो इसके लिए हमें इसे भी इनेबल करना होगा, जिससे यहाँ पे जब हम हमारा प्रोजेक्ट को बिल्ड करेंगे तो उसके साथ डिक्लेरेशंस भी यहाँ पे क्रिएट हो जाएंगी। तो T S config dot JSON के अंदर हमें इतना ही सेटिंग करना था। और अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो हमारा प्रोजेक्ट है उसका स्ट्रक्चर क्रिएट करने वाला है। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, सबसे पहले तो यहाँ पे हम एक S R C folder create करेंगे एंड यहाँ पे बाहर हम एक फाइल क्रिएट करने वाले हैं जो कि है डॉट प्रीटियर आर सी। अभी इसके अंदर मैं कुछ बेसिक प्रीटियर का सेटिंग रखने वाला हूँ, तो इसे मैं यहाँ पे एज इट इज पेस्ट कर देता हूँ। और ये बेसिकली हमारे फॉर्मेटिंग के लिए है तो इसका ज़्यादा मैटर नहीं करता है, लेकिन ये हमारा जो कोड है जो कि हम यहाँ पे राइट करने वाले हैं वो अच्छा दिखे, इसके लिए मैंने यहाँ पे ये सेटिंग डाला हुआ है। अभी देखिए ये जो एस आर सी फोल्डर है उसके अंदर हमें कुछ चीज़ें ऐड करनी होगी। तो इस एस आर सी फोल्डर के अंदर हम एक फोल्डर क्रिएट करेंगे जो कि होगा API फोल्डर, और इसके अंदर हम एक फाइल क्रिएट करने वाले हैं जो कि होगी todos dot T S। तो ये जो API फोल्डर है वो बेसिकली इसलिए मैंने यहाँ पे क्रिएट किया है बिकॉज अगर आप यहाँ पे जेसन प्लेस होल्डर पे आएंगे तो यहाँ पे इन्होंने एक API दी हुई है और इसी API का हम SDK क्रिएट कर रहे हैं। तो इसके अंदर हम इंटरनली क्या करेंगे, ये जो फेच API कॉल है जो कि टूडूज के लिए क्रिएट किया हुआ है उसे हम यूज करेंगे और उसकी हेल्प से हम यहाँ पे अपना SDK क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे हम जिसका SDK क्रिएट करने वाला है वो बेसिकली टूडूज है, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे फाइल क्रिएट की todos dot T S। अभी ये जो एस आर सी फोल्डर है उसके अंदर आप एक फाइल क्रिएट करेंगे जो कि होगी config dot T S। Then एक और फाइल चाहिए हमें जो कि होगी इंडेक्स डॉट टी एस, जो कि बेसिकली हमारे प्रोजेक्ट का एंट्री पॉइंट होगा। और यहाँ पे एक और फाइल चाहिए हमें जो कि होगी इंटरफेस डॉट टी एस। और ये जो इंडेक्स डॉट टी एस है उसे मैंने गलती से API में डाल दिया, बट उसे आपको रखना है एस आर सी फोल्डर के अंदर। अभी इतना हो जाने के बाद ये चारों फाइल्स को मैं क्लोज करूंगा और अभी चलते हैं पैकेज डॉट जेसन के अंदर। और अभी हमें यहाँ पे कुछ स्क्रिप्ट्स क्रिएट करनी है। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, सबसे पहले जो स्क्रिप्ट क्रिएट करूंगा वो होगी हमारी डेव स्क्रिप्ट, और इसके अंदर हम यहाँ पे नोडमॉन का यूज करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ नोडमॉन, और यहाँ पे ये जो नोडमॉन होगा वो बेसिकली कॉल करेगा हमारा एस आर सी फोल्डर के अंदर इंडेक्स डॉट टी एस फाइल से। अभी इसके बाद एक और स्क्रिप्ट हमें यहाँ पे चाहिए जो कि होगी स्टार्ट स्क्रिप्ट। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ node dist slash index dot T S। फिर एक और स्क्रिप्ट हमें यहाँ पे चाहिए होगी जो कि होगी प्री पब्लिश ओनली, और इसके अंदर हम लिखेंगे npm run build, और ये जो बिल्ड कमांड है उसे भी हमें यहाँ पे क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ बिल्ड, जिसके अंदर मैं लिखूंगा npx tsc। तो ये बेसिकली बेसिक TypeScript स्टफ है। तो अगर आपको पता हो कि जब भी हम TypeScript का कोई कोड यहाँ पे क्रिएट करते हैं तो उसके अंदर हमें बिल्ड करना होता है। तो ये इसका बिल्ड कमांड है जिसके अंदर मैंने TypeScript का प्रोजेक्ट को बिल्ड करने के लिए npx tsc नाम का ये कमांड यहाँ पे राइट किया है। और ये जो प्री पब्लिश ओनली नाम का जो स्क्रिप्ट हमने क्रिएट किया वो बेसिकली इसलिए है कि जब भी हम यहाँ पे अपना npm package क्रिएट करेंगे तो जब भी हम यहाँ पे उसको पब्लिश करने वाले हैं तो उससे पहले ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे बिल्ड क्रिएट करेगा जो npm है वो, और उसके बाद ही हमारा जो पैकेज है वो पब्लिश होगा। नाउ ये जो मेन फाइल है उसके अंदर आपको लिखना है dist slash index dot J S, और इसके बाद आपको यहाँ पे एक और चीज ऐड करनी है जो कि है टाइप्स, और उसमें आप लिखेंगे dist slash index dot D dot T S। तो ये जो फाइल है वो कहाँ से आएगी, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे ही मैं यहाँ से इसे क्लियर करूंगा तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ npm run build, तो यहाँ पे एक फोल्डर क्रिएट होगा जो कि होगा डिस्ट फोल्डर, आप देखिए, और इसके अंदर कुछ फाइल्स क्रिएट होके आई है जो कि है Index dot D dot T S, config dot D dot T S. तो ये डिक्लेरेशन फाइल है। अगर आपको पता हो यहाँ पे टी एस कॉन्फिग के अंदर हमने यहाँ पे डिक्लेरेशन को ट्रू किया था, तो ये इसी का नतीजा है जिसकी वजह से यहाँ पे डिक्लेरेशन फाइल्स क्रिएट हो रही है। अभी यहाँ पे ये जो ऑथर है उसको मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ coder BB, एंड then यहाँ पे एक और ब्लॉक हमें यहाँ पे इंपोर्ट करना है जो कि है फाइल्स। और ये जो फाइल्स है इसके अंदर आपको एक ग्लोब पास करना होगा जिसके अंदर हम लिखेंगे dist slash double star then slash and then again star, यानी कि यहाँ पे वही फाइल इंक्लूड करो जो कि डिस्ट के अंदर आने वाली है जब हम यहाँ पे अपना प्रोजेक्ट बिल्ड करेंगे। और इसके अंदर ये जो डिस्क्रिप्शन है इसे मैं यहाँ पे एज इट इज इसको कॉपी करूंगा और इसे पेस्ट कर दूंगा। तो अभी चलिए अपना जो sdk है उससे डेवलप करना स्टार्ट करते हैं। तो अभी हम सबसे पहले चलेंगे index dot T S के अंदर और यहाँ पे हम एक क्लास क्रिएट करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ एक्सपोर्ट क्लास और इसका हम नाम देंगे जेसन प्लेस होल्डर sdk। और इस क्लास के अंदर हम क्या करेंगे, एक मेथड क्रिएट करेंगे जो कि होगी फेच टू डू, और ये बेसिकली एक एसिंक्रोनस मेथड होने वाली है। तो ये जो एसिंक्रोनस मेथड है उसका एक पैरामीटर होगा जो कि होगा टू डू इंडेक्स, और वो होगा बेसिकली नंबर टाइप का। अभी आप सोचोगे कि ये मैंने फेच टू डू नाम की यहाँ पे मेथड है वो क्यों क्रिएट की। देखिए अगर हम चलते हैं यहाँ पे जेसन प्लेस होल्डर नाम की वेबसाइट पे, तो यहाँ पे इन्होंने ये जो api है वो क्रिएट की हुई है जो कि हमें हेल्प करती है किसी स्पेसिफिक टू डू को फेच करने के लिए। तो अगर हम इस पे चलते हैं तो आप देखना यहाँ पे मुझे एक जेसन रिस्पॉन्स मिलने वाला है जिसके अंदर मुझे बेसिकली ये चार प्रॉपर्टीज मिल रही है और उसका कोरस्पॉन्डिंग वैल्यू यहाँ पे मिल रहा है। तो हमें बेसिकली ये जो api है उसको किसी तरह से रैप करना होगा हमारे sdk के अंदर, तो उसके लिए हम एक्सियोस का यूज करेंगे। और ये जो फेच टू डू नाम की हमने यहाँ पे जो मेथड क्रिएट की है उसकी हेल्प से जब हम अपना sdk किसी एक्सटर्नल प्रोजेक्ट के अंदर यूज करेंगे तो हमारी जो फेच टू डू है वो हम वहाँ पे यूज कर पाएंगे और अपनी to dos directly JSON place holder से फेच कर पाएंगे। तो ये जो फेच टू डू है उसके अंदर कोड करने से पहले हमें क्या करना होगा, यहाँ पे ये जो टू डूज डॉट टी एस है इसको सबसे पहले क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पे अभी मैं लिखता हूँ एक्सपोर्ट डिफॉल्ट और यहाँ पे हम एक मेथड क्रिएट करेंगे जो कि होगी फेच टू डू, और इसके अंदर हम बेसिकली जेसन प्लेस होल्डर नाम की जो वेबसाइट है उसके ऊपर api कॉल करने वाला है। तो यहाँ पे भी अगेन टू डू इंडेक्स चाहिए होगी हमें और यहाँ पे हम नंबर यूज करेंगे। और यहाँ पे अभी हम क्या करेंगे, एक्सियोस को इंपोर्ट करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ इंपोर्ट एक्सियोस और यहाँ पे अभी हम गेट api कॉल करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ एक्सियोस डॉट और यहाँ पे लिखेंगे गेट और यहाँ पे अभी हमें पास करना है एक यूआरएल। तो अगर आप यहाँ पे इस वेबसाइट पे आएंगे तो यहाँ पे इन्होंने एक यूआरएल दिया हुआ है जिसके अंदर ये जो api है उसका एक बेस यूआरएल है। तो इसे मैं अभी कॉपी करने वाला हूँ और ये जो बेस यूआरएल है उसे हम यहाँ पे config dot T S के अंदर डालने वाला है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ एक्सपोर्ट डिफॉल्ट और यहाँ पे अभी मैं एक वेरिएबल क्रिएट करूंगा जिसका मैं नाम रखूंगा जेसन प्लेस होल्डर API base URL और यहाँ पे मैं ये जो वैल्यू है इसे पेस्ट करने वाला हूँ। नाउ ये जो कॉन्फ़िगरेशन है वो कांस्टेंट होने वाली है, तो यहाँ पे मैं लास्ट में लिख दूंगा as a const and then इसे भी हम यहाँ पे इंपोर्ट करने वाला है, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ इंपोर्ट कॉन्फ़िग और ये यहाँ पे हमारा इंपोर्ट हो जाएगा। और अभी हम क्या करेंगे, जो बैकटिक है इसके अंदर हम लिखेंगे टेम्पलेट स्ट्रिंग और यहाँ पे मैं लिखता हूँ config dot JSON placeholder base URL और इसके बाद हमारा ये जो पूरा पाथ है उसे मैं यहाँ से कॉपी करूंगा और यहाँ पे सिंपली पेस्ट कर दूंगा। और ये जो टू डू है उसे मैं यहाँ पे ग्रामेटिकल वर्कस्पेस सेटिंग में डाल देता हूँ। तो ये करना मैंडेटरी नहीं है, लेकिन यहाँ पे ये ब्लूइश एरर दिखा रहा था इसलिए मैंने इसे यहाँ पे डाल दिया है। अभी ये जो नंबर है जिसकी हेल्प से हम यहाँ पे टू डूज फैच करते हैं, तो ये बेसिकली एक डायनेमिक नंबर है। तो यहाँ पे अगर मैं वन की जगह टू करूंगा तो आप देखना यहाँ पे जो आईडी है वो बेसिकली चेंज हुआ, तो यहाँ पे मुझे आईडी टू के लिए डेटा मिल रहा है। तो अभी हम क्या करेंगे, ये जो टू डू इंडेक्स है जो कि हमने यहाँ पे रिसीव की, इसे यहाँ पे डायनेमिकली पास करने वाला है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ टू डू इंडेक्स और अभी ये जो इसका रिस्पॉन्स आने वाला है उसे बेसिकली हम यहाँ से रिटर्न कर देंगे। तो ये जो टू डूज डॉट टी एस थी उसका काम यहाँ पे हमारा खत्म हो चुका है। और अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे वापस आएंगे इस फेच टू डू नाम के फंक्शन के अंदर और यहाँ पे अभी हम करेंगे एक ट्राई कैच ब्लॉक। तो ये जो ट्राई कैच ब्लॉक है उसमें जो अगर हमारी एरर आएंगी तो तो सिंपली हम यहाँ पे थ्रो एरर कर देंगे, और अगर एरर नहीं आती है तो हमें यहाँ पे क्या करना है, ये जो टू डूज नाम का जो हमने API क्रिएट किया है उसे यहाँ पे इंपोर्ट करना है। तो इसे मैं यहाँ पे इंपोर्ट करता हूँ और इसके ऊपर हमने एक मेथड क्रिएट की जो कि थी फेच टू डू और इसके अंदर हमें एक पैरामीटर पास करना है जो कि है टू डू इंडेक्स. तो इसे पास करने के बाद ये जो बेसिकली मेथड है वो एक हमें प्रॉमिस रिटर्न करती है, तो यहाँ पे हमें अवेट लगाना होगा और इसका जो रिस्पॉन्स आएगा वो बेसिकली हमें एक डेटा नाम के वेरिएबल के अंदर मिलता है। तो यहाँ पे मैंने एक डेटा वेरिएबल को भी एक्सट्रैक्ट कर लिया। अभी इसे मैं यहाँ पे सेव करता हूँ और अभी हमें यहाँ पे एक इंटरफेस क्रिएट करना होगा। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं चलता हूँ इंटरफेस डॉट टी एस नाम की इस फाइल के अंदर और यहाँ पे ये जो रिस्पॉन्स है उसको ध्यान से देखेंगे तो आपको मालूम चलेगा कि यहाँ पे टोटल फोर प्रॉपर्टीज है जो कि हमें रिटर्न हो रही है जब हम ये API कॉल करते हैं। तो हमें इसका ही इंटरफेस बनाना है। तो इंटरफेस बेसिकली TypeScript के अंदर कुछ नहीं है, हमारा जो डेटा है उसकी इंफॉर्मेशन है, टाइप इंफॉर्मेशन, तो उसे हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ एक्सपोर्ट इंटरफेस और इसका जो नाम देंगे वो होगा I fetch to do and then इसके अंदर आप क्या करेंगे, देखिए सबसे पहली जो प्रॉपर्टी है वो है यूजर आईडी जो कि एक नंबर टाइप की है। देन हमारी एक और प्रॉपर्टी है जो कि आईडी है और वो भी एक नंबर टाइप की है। देन यहाँ पे हमारे पास टाइटल, तो यहाँ पे हम लिखेंगे टाइटल, स्ट्रिंग टाइप का डेटा है एंड देन यहाँ पे लास्ट में है कंप्लीटेड जो कि एक बुलियन वैल्यू है। तो इसे अभी हम सेव करेंगे और ये जो हमारी इंडेक्स डॉट टी एस है इसके अंदर हमें इसे इंपोर्ट करना है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ आई फेच टू डू और ये जो हमारा इंटरफेस है वो इंपोर्ट होगा हमारा इंटरफेस डॉट टी एस से। तो यहाँ पे हम लिखेंगे इंटरफेस डॉट स्लैश इंटरफेस। तो यहाँ से ये इंटरफेस हमारा इंपोर्ट हो चुका है और अभी हमें क्या करना है, यहाँ पे हम इसका जो डेटा है उसका हमें टाइप देना होगा, बिकॉज इसका अभी जो टाइप है वो एक एनी टाइप है। तो जब भी हम इस sdk को यूज करेंगे तो अगर हम यहाँ पे कोई टाइप डिफाइन नहीं करेंगे कि किस तरह का डेटा यहाँ पे रिटर्न हो रहा है, तो हमें एक्चुअली में वहाँ पे मालूम नहीं पड़ेगा कि एक्चुअली जब हम ये फेच टू डू नाम का जो sdk मेथड है यूज करेंगे तो वहाँ पे कौन सा डेटा आएगा। तो इसके लिए हमने यहाँ पे ये टाइप डिफाइन किया। तो इसका मैं नाम चेंज कर देता हूँ और यहाँ पे रखता हूँ फेच टू डू। और अभी हम क्या करेंगे, इसके अंदर एक टाइप डिफाइन करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ डेटा और इसका जो टाइप होगा वो होगा basically I fetch to do. Now अभी हमें क्या करना है, यहाँ पे बेसिकली ये जो मेथड है वो रिटर्न करेगी हमारा फेच टू डू। और इतना हो जाने के बाद हमारा ये जो बेसिकली sdk है वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। और यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे एक कंस्ट्रक्टर भी क्रिएट कर लेता हूँ, लेकिन इसे हम एम्प्टी रखने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कंस्ट्रक्टर क्रिएट कर लिया और इसके अंदर मैं एक सिंपली कमेंट डाल देता हूँ। अभी हमारा ये पूरा जो डेवलपमेंट था इस sdk का वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे अगेन ये जो कमांड है उसे रन करूंगा जो कि npm run build, ताकि हम यहाँ पे देख सके कि एक्चुअली में सारी फाइल्स है वो यहाँ पे जनरेट हुई है या नहीं। तो आप देखिए यहाँ पे सारी फाइल्स यहाँ पे जनरेट हो चुकी है। और अभी हमें क्या करना है, हमें चलना है N P M J S dot com नाम की इस वेबसाइट पे और यहाँ पे आपको अपना एक अकाउंट क्रिएट कर लेना है। तो मैंने अपना अकाउंट यहाँ पे ऑलरेडी क्रिएट कर लिया है जो कि है coder bb नाम के इस यूजर नेम से। और यहाँ पे अभी हम चलते हैं इस पैकेजेस के अंदर। तो यहाँ पे अभी मेरे पास जीरो पैकेजेस अवेलेबल है, तो मुझे इसका एक पैकेज क्रिएट करना होगा। तो मैं क्या करता हूँ, इसे यहाँ पे क्लियर करता हूँ और अभी आपको कमांड टाइप करना होगा जो कि है npm login। तो आप जैसे ही इस कमांड को टाइप करेंगे तो ये जो npm है वो आपको अपने N P M J S dot com के ऊपर ले जाएगा अपने ब्राउजर से और यहाँ पे अभी आपको लॉगिन करना होगा। तो मेरे पास मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लॉगिन किया हुआ है और इसको ऑथेंटिकेटर ऐप के अंदर सेट किया हुआ है। तो आपको ये प्रोसेस है वो खुद से ही करनी होगी। देखिए ये जैसे ही ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल होता है तो यहाँ पे आपको एरर मिलेगा लॉग्ड इन, एंड देन आपको एक और कमांड यहाँ पे टाइप करना होगा जो कि है npm publish। और मेक श्योर कि आप जो भी पैकेज का नाम देना चाहे वो नेम यहाँ पे लिखा हुआ हो, उसी नाम से आपका ये जो sdk है वो यहाँ पे पब्लिश होने वाला है। तो यहाँ पे मैं करता हूँ npm publish, तो ये अगेन मुझे यहाँ पे ले चलेगा npm js पे। तो यहाँ पे मैं जैसे ही एंटर करूंगा तो ये फिर से मेरे पास ये ऑथेंटिकेटर कोड मांगेगा, तो मैं यहाँ पे इसे एंटर कर देता हूँ। तो यहाँ पे अगेन मेरा ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल हो चुका है और अभी आप देखिए कि यहाँ पे मुझे एक एरर मिल रही है और इसके पीछे का एक रीजन है कि ये जो पैकेज है उसे मैंने ऑलरेडी इसी सेम नाम से यहाँ पे पब्लिश किया था npm js पे, लेकिन इसको अभी डिलीट किए हुए 24 आवर्स नहीं हुए हैं। तो मैं क्या करूंगा, इसका नाम चेंज करने वाला हूँ। तो इसका अभी हम नाम करते हैं JSON place holder API SDK और इसको भी मैं यहाँ से चेंज करके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। और ये जो हमारा पैकेट लॉक डॉट जेसन है इसके अंदर भी अगर यही कहीं पे नाम लिखा हुआ है तो इसे भी हम यहाँ पे चेंज कर देते हैं। अभी हम वापस से क्या करेंगे, यहाँ पे करते हैं npm publish। तो ये जो पूरी प्रोसेस है वो वापस से होने वाली है और अब की बार होपफुली ये जो हमारा पैकेज है वो यहाँ पे पब्लिश हो जाएगा। तो यहाँ पे अभी हम चेक करते हैं तो आप देखिए यहाँ पे ये जो हमारा पैकेज है with the name JSON placeholder API SDK, वो यहाँ पे वर्जन 1.0.0 के साथ पब्लिश हो चुका है। और अभी हम अगर चाहे हमारे एनपीएम के अंदर और अगर मैं इसे रिलोड करूँ तो आप देखना यहाँ पे अभी हमें एक पैकेज दिख रहा है जो कि है JSON placeholder API SDK। तो यहाँ पे इस वीडियो के अंदर मैंने आपको ये भी बताया कि एक्चुअली में आप किस तरह से npm package को भी यहाँ पे पब्लिश कर सकते हो npmjs.com के ऊपर। तो यहाँ पे हमने ये जो sdk है उसे तो हमने यहाँ पे पब्लिश कर दिया, लेकिन अभी आपके दिमाग में एक सवाल होगा कि एक्चुअली में इसको यूज कैसे करना है। तो यूज करना बहुत ही सिंपल है। मैं क्या करूंगा, यहाँ पे एक फोल्डर क्रिएट करता हूँ। तो यहाँ पे मैं चलता हूँ एक डायरेक्टरी बैक और यहाँ पे अभी मैं एक फोल्डर क्रिएट करने वाला हूँ। तो मैं लिखता हूँ यहाँ पे mkdir और यहाँ पे मैं एक फोल्डर करता हूँ टेस्ट फोल्डर। और अभी इस फोल्डर के अंदर यहाँ पे मैं करता हूँ cd test और यहाँ पे मैं अभी वीएस कोड को ओपन करूंगा। तो मैंने इस फोल्डर के अंदर वीएस कोड को ओपन कर लिया है और यहाँ पे अगेन हम सेम प्रोसेस करेंगे, node js का रेपोजिटरी यहाँ पे इनिशियलाइज करेंगे। तो यहाँ पे मैं करता हूँ npm init hyphen y और अभी ये जो पैकेज है जो कि हमने क्रिएट किया इसका ये इंस्टॉल कमांड यहाँ पे आ चुका है इस sdk का। तो इसकी हेल्प से हम यहाँ पे इसे इंस्टॉल करने वाले हैं। तो यहाँ पे अभी हमें एक और फाइल भी चाहिए होगी, तो यहाँ पे मैं इसे क्रिएट करता हूँ जो कि इंडेक्स डॉट जे एस और अगर आप चाहो तो इसे डॉट टी एस भी बना सकते हो। तो यहाँ पे ये जो पैकेज है वो अभी हमारा पैकेज जेसन के अंदर आ चुका है। और अभी आप देखिए यहाँ पे मैं क्या करूंगा, इसे इंपोर्ट करने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ रिक्वायर और ये जो रिक्वायर है उसके अंदर हम यहाँ पे पैकेज का नाम पास करेंगे जो कि है JSON placeholder API SDK। और इसके अंदर से हमें बेसिकली ये जो हमारा क्लास नेम था जो कि हमने डिफाइन किया था उसे इंपोर्ट करना है। नाउ ये हमारा जो क्लास है वो यहाँ पे इंपोर्ट हो चुका है और इसका हमें यूज करके इसका एक इंस्टेंस क्रिएट करना होगा। तो मैंने यहाँ पे इसका एक इंस्टेंस यहाँ पे क्रिएट कर लिया है और अभी यहाँ पे मैं लिखता हूँ const S D K equal to new JSON placeholder S D K। अभी आप देखना इसकी ब्यूटी, जैसे ही मैं यहाँ पे sdk डॉट करूंगा तो यहाँ पे मुझे एक मेथड मिल रही है जो कि हमने यहाँ पे sdk के अंदर क्रिएट की थी। तो यहाँ पे इस प्रोजेक्ट के अंदर अगर हम चले तो यहाँ पे ये जो इंडेक्स डॉट टी एस है इसके अंदर हमने ये फेच टू डू नाम की मेथड क्रिएट की थी। तो जैसे ही मैं यहाँ पे डॉट लगाता हूँ तो ये वी एस कोड मुझे सजेशन दे रहा है। तो ये जो फेच टू डू है उसके अंदर अभी आप देखिए हमें अगेन सजेशन मिल रहा है और ये पावर है TypeScript का। तो अभी हमें यहाँ पे टू डू इंडेक्स देना है, तो यहाँ पे मैं वन दे देता हूँ। और ये जो फेच टू डू है वो बेसिकली एक प्रॉमिस रिटर्न करती है। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे लगाएंगे एक डॉट then मेथड और इसके अंदर अभी हमें मिलेगा वैल्यू। नाउ ये जो वैल्यू है उसके अंदर भी हमें सजेशन मिलने वाला है। देखिए जैसे ही मैं यहाँ पे वैल्यू डॉट करूंगा तो आप देखिए वहां पे हमने जो एक इंटरफेस क्रिएट किया था उसकी सारी प्रॉपर्टीज हमें यहाँ पे लिस्ट होके मिल रही है। तो मैं चाहूँ तो इनमें से कोई भी यहाँ पे कंसोल करवा सकता हूँ, लेकिन मैं अभी के लिए यहाँ पे कंसोल करवाऊंगा इस पूरी वैल्यू को। तो मैंने यहाँ पे इस वैल्यू को लॉक करवा लिया है और अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे नोड इंडेक्स डॉट जे एस। तो आप देखना अभी हमारा ये जो रिस्पॉन्स है जो कि हमें यहाँ पे जेसन प्लेस होल्डर नाम की वेबसाइट के ऊपर यानी कि एपीआई के ऊपर मिल रहा था, तो यहाँ पे मैं अगर वन नंबर का टू do fetch करूँ तो आप देखिए ये जो है डिलेक्टस और ऑटम, ये सेम रिस्पॉन्स हमें यहाँ पे मिल रहा है। और अगर मैं यहाँ पे टू करूँ तो यहाँ पे मुझे मिल रहा है ये कुछ रैंडम सा स्ट्रिंग। तो यहाँ पे ये सेम चीज भी हम यहाँ पे ट्राई करेंगे। तो यहाँ पे मैंने टू do number कर दिया टू, और अभी अगर हम यहाँ पे एपीआई कॉल करके देखेंगे इस sdk की हेल्प से तो यहाँ पे कुछ एरर आ चुकी है मेरे इंटरनेट की वजह से। तो यहाँ पे मैं वापस से इसे ट्राई करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए अभी हमें रिस्पॉन्स मिल रहा है जो कि है आईडी टू, और ये वही सेम टाइटल है जो कि हमें यहाँ पे दिख रहा था। तो हमने यहाँ पे सक्सेसफुली एक TypeScript की हेल्प से यहाँ पे एक sdk क्रिएट कर लिया है जेसन प्लेस होल्डर का। और इसी सेम वे में आप अगर चाहो तो और भी एडवांस sdk क्रिएट कर सकते हो। और ये एक बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट है अपने रिज्यूम में दिखाने के लिए। तो अगर आप चाहो इस तरह की sdk बनाकर भी अपने रेज्यूम के अंदर दिखा सकते हो और आप बहुत ही अलग से स्टैंड आउट करोगे। तो बस इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। और प्लीज़ यार यहाँ पे मैं इतनी सारी मेहनत करता हूँ लेकिन मैं देख रहा हूँ कि कोई भी ज़्यादा सब्सक्राइब नहीं करता और मेरे वीडियोस को लाइक नहीं करता। तो अगर आप चाहो और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर किया कीजिए। और अभी मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then happy coding.